हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन पर जो स्क्रीन टाइम होता है कि आप लोग यहाँ पर कितने घंटे अपने फ़ोन को यूज़ किए हैं और कौन सा एप्लीकेशन कितने मिनट आप लोग यूज़ किए हैं। तो ये सभी चीज़ें आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन में कैसे पता लगा पाएंगे, तो इसके बारे में मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो इसको जो है फ़ोन का स्क्रीन टाइम जानने के लिए कि आप लोग कितना घंटा अपने फ़ोन को यूज़ किए हैं, तो इसको जानने के लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आप लोग यहाँ पर नीचे की ओर आइए और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है digital wellbeing and parental control. अगर आपको ये ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिखता है तो आप लोग यहाँ पर सर्च बार में क्लिक करिए और इस तरीके से आपको जो है डिजिटल वेबलिंग लिखना है, फिर ये ऑप्शन आ जाएगा। तो आप लोग यहाँ पर उसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि आपको जो है अपने फ़ोन का स्क्रीन टाइम यहाँ पर दिखाई देगा। तो टुडे का यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है चार घंटे सत्रह मिनट। तो इतना इतना मतलब इतने घंटे मैंने अपने फ़ोन को यूज़ किया है। ओके, तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे अपना जो स्क्रीन टाइमिंग है मोबाइल का वो आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग अगर डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको पूरा डिटेल यहाँ पे शो कर जाएगा कि आप लोगों ने कितना घंटा अपने फ़ोन को कौन से एप्लीकेशन में लगाया है। ओके, तो वो सभी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन का जो स्क्रीन टाइम है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।